बॉलिवूड एक्ट्रिस जानवी कपूर इन दिनों अपने अपकमिंग फिल्म मिस्टर एंड मिस्स माही को लेकर लाइम लाइट में हैं। हाली में एक्ट्रिस फिल्म का जमकर प्रमोशन कर रही है। इन सब के बीच एक इंट्रिव्यू में जानवी से सवाल किया गया कि क्या जानवी अपने बॉइफ्रेंड का फोन चेक करती हैं। इस पर एक्ट्रिस ने दिल्चस्प खुला सकिया जिसे सुनकर हर कोई हैरान रह गया। जानवी कपूर अपने फिल्म मिस्टर और मिसिज का प्रमोशन करने के लिए कि इवेंट में पहुँची। जहां उनसे सवाल पूछा गया कि क्या गर्फ्रेंड को अपने बॉइफ्रेंड का फोन चेक करने की परमीशन होनी चाहिए। इस सवाल का जानवी ने जो जवाब दिया उसे सुनकर हर कोई हैरान रह गया। दरहसल जानवी ने कहा कि मुझे पता है कि ये रेड फ्लैग है लेकिन मैं तो फोन चेक करती हूँ। वही जब दर्शकों में से किसी ने जानवी से पूछा कि क्या बॉइफ्रेंड को अपनी गर्ल्फ्रेंड का फोन चेक करने की परमीशन होनी चाहिए। इस पर एक्ट्रेस फटाक से जवाब देती है। नहीं वही जब उनसे पूछा गया क्यों नहीं होनी चाहिए। कि वह शिखर पहाडिया को डेट कर रही है। तिलचस्प बात यह है कि इनका पहले ब्रेक अप हो गया था। लेकिन दोनों अब एक बार फिर से साथ में हैं। एक चैनल से बात करते हुए जानवी ने कहा था कि शिखर पहाडिया तब से मेरे जिंदगी में हैं जब से मैं 15-16 साल की थी। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे सपने हमेशा उनके अपने सपने रहे हैं। हम बहुत करीब से एक दूसरे को जानते हैं। हम लगबगे एक दूसरे के स्पोर्ट सिस्टम रहे हैं। जैसे कि हमने एक दूसरे को बड़ा किया हो। वही एक्ट्रिस की वर्ट्फरंट की बात करें तो जानवी की फिल्म Mr. & Mrs. Mahi एक स्पोर्ट्स बेस्ट फिल्म है। इसमें जानवी ने राजकुमार राओ के साथ स्क्रिन शेयर की है। फिल्म में जानवी एक क्रिकेटर की रोल में नज़र आएंगी। आपको बता दे कि ये फिल्म सिनेमा घरों में 31 माई को रिलीज हो रही है। पंजाब के इसरी नवोदे टाइम से रितुशर्मा की रिपोर्ट।